क्या आपके गार्डन या घर में निकलने वाली चीटियों से आप परेशान हैं और कई तरह के घरेलू इलाज के बाद भी चीटियां खतम नहीं होती क्या आपके गमलों में चीटियों ने घर बना रखा है तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा चीटियों से छुटकारा पाने के लिए आपके किचिन में मिलने वाली चीजों से 100% effective herbal insecticide बनाने का tried and tested organic तरीका वो भी इसके results के साथ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं Hello everyone मैं हूँ शरीश और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल bonsai and gardening zone मेरे पिछले वीडियो में बहुत सारे व्यूवर्स ने मुझसे चीटियों से छुटकारा पाने के तरीके के बारे में सवाल पूछे थे तो आज का ये वीडियो मैंने खास उनी व्यूवर्स की demand पर बनाया है दोस्तो चीटियों की कई स्पीशीज हमारे घरों और गार्डन के आसपास रहती हैं जिन में harmless छोटी काली चीटियों से लेकर aggressive लाल चीटियां सबसे common है इस वीडियो में मैं तीन असरदार तरीके बताऊंगा जिससे आप चीटियों को मारे बिना उन्हें eliminate कर सकते हैं वैसे तो चीटियां पौधों को कोई नुकसान नहीं करती ये मिट्टी में tunnels बना कर मिट्टी को ढीला करती हैं जिससे अच्छा aeration होता है और ये पौधे के लिए काफी फायदे मन भी होता है और ये मरे हुए कीट पतों को का भी सफाया कर देती है पर प्रॉबलम तब शुरू होती है जब ये आपके घर के कोनों में, बगीचों में या गमले में कॉलोनी बनाना शुरू कर देती है ये गमले में लगे प्लांट्स की रूट्स के आसपास की मिट्टी को हटा कर उसे सुखा देती है इसलिए जब आपको थोड़ी बहुत चीटिया दिखें तभी इन पर कंट्रोल कर लेना चाहिए यदि आप इने इग्नोर कर देंगे तो देखते ही देखते चीटिया आपके गार्डन पर कबजा कर लेंगी और बगीचे या गमलो की मिट्टी के नीचे बड़ी कॉलोनीज बना लेंगी और तब इनसे छुटकारा पाना थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि चीटिया अपनी कॉलोनीज बनाने के लिए काफी अग्रेसिव और तेज होती है पौदों पर अकसर काली चीटिया देखने को मिलती है जो काटती नहीं है पर गार्डन की मिट्टी में लाल चीटिया भी होती है जो अपनी कॉलोनी के बचाओं में हमला कर देती है और डंक मर देती है यदि आपके प्लांट पर या बेल पर आपको धेर सारी चीटियां चलती होई दिखाईने तो पत्तियों को नीचे से चेक करके देखिए हो सकता है ये चीटिया एफिट्स या रस चूसने वाले कीडों के कारण आ रही है एफिट्स एक मीठा लिक्विट बनाते हैं जिसे हनी डियू कहते हैं चीटियों को ये हनी डियू बहुत पसंद आता है और इसके बदले में चीटिया एफिट्स की फार्मिंग करने लगती है एफिट्स को पौधों के अलग-अलग हिस्सों तक पहुचाती है और इन्हें दूसरे शिकारी कीडों से बचाती है धीरे-धीरे आपका पौधा इस तरह के एफिट्स और चीटियों से भर जाता है कभी-कभी चीटिया बीजों को भी अंदर से खाकर खोकला कर देती हैं जिससे सीट्स जर्मिनेट नहीं हो पाते यदि आप इन पर जहरीले केमिकल पेस्टिसाइट्स का इस्तिमाल करते हैं तो इससे सिर्फ उपर दिख रही वरकर चीटिया ही मरती हैं पर इनकी असली कॉलोनी पर असर नहीं होता और ये दोबरा आ जाती हैं साथ ही ये जहरीला कीट नाशक सेहत के लिए भी बेहत नुकसान दायक होता है वैसे तो आपके किचिन में ऐसी बहुत सारी चीजे हैं जिने चीटिया पसंद नहीं करती लेकिन औरगेनिक गार्डनिंग के मेरे सालों के एक्सपिरियंस से मैं किचिन इंग्रेडियंट्स के कुछ कॉम्मिनेशन्स ट्राय करता आ रहा हूँ जो मेरे गार्डन और गमले की चीटियों से निजात पाने के लिए काफी एफेक्टिव साबित हुए है सबसे पहला मेथर्ड है नेचरल और 100% औरगेनिक एंटी आंट स्प्रे बनाने का इसके लिए आपको चाहिए लेसुन की 8-10 कलियां 8-10 हरी मिर्च एक पूरा नीबू छिलके सहित एक टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टी स्पून सिनिमन याने दालचीनी पाउडर हरी मिर्च के रस में तेज एसिड होते हैं जिने चीटिया सहन नहीं कर पाती दालचीनी पाउडर लेसुन और नीबू की गंच से चीटिया दूर भागती हैं और हल्दी और दालचीनी तो होते ही हैं नेचरल इंसेक्ट रेपिलेंट। इसके साथ ही हल्दी और दालचीनी पाउडर में नेचरल रूटिंग हॉर्मोंस भी होते हैं जिससे आपके पौधों को भी फायदा होता है। अब इन सभी को थोड़ा पानी मिला कर ब्लेंड करके बारीक चटनी जैसा पेस्ट बना लीजिए और इस पेस्ट को 24 गंटे के लिए छोड़ दीजिए। 24 गंटे बाद इसे बारीक छन्नी या कपड़े से चान कर इसमें पानी मिला लिजिए ताकि इससे स्प्रेयर का नोजल चोक न हो जाए अब एक लिटर पानी में 200 ml तैयार सोलुशन मिला कर पूरे प्लांट पर अच्छी तरह से स्प्रे कीजिए खास तोर पर पत्तियों के नीचे जहां पर एफिट्स छुपे होते हैं एक घंटे बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि सभी एफिट्स खत्म हो गए हैं और चीटिया प्लांट से गायब हो गई हैं दोस्तों आपको ये भी देखना होगा कि चीटिया कहां जा रही हैं इन्हें फॉलो करके आप इनकी कॉलोनी का पता लगा सकते हैं आम तोर पर चीटिया गमले के किनारों पर अंदर से मिट्टी निकाल कर इस तरह के छोटे छोटे धेर बना देती हैं ये सभी वरकर चीटिया हैं मैं थोड़ी मिट्टी हटाता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं इस कंटेनर में इनकी पूरी कॉलोनी है इसमें कुछ पंक वाली फ्लाइंग आंट्स भी हैं जो होती हैं मेल चीटियां और रानी चीटियां ऐसा ही एंट हिल मेरे लॉन वाले गार्डन की बाउंडरी व पर अच्छी तरह से डाल दें ताकि पानी नीचे तक इनकी कॉलोनी में पहुंच सके बाकी गमलों में भी पानी थोड़ा थोड़ा डाल दें नहीं तो चीटियां इस गमले से भाग कर किसी दूसरे गमले में कॉलोनी बना लेंगी अगले दिन जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें एक भी चीटी नजर नहीं आ रही है दूसरे मेथड में आप एक लीटर पानी में मिलाईए 10 ml नीम ओयल जो आपको किसी भी एग्रिकल्चर स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा इसमें मिलाना है 50 ml विनेगर या सिरका और एक टीस्पून लिक्विड हैंड वाश या ड दे डालिए एक गंटे बाद यहां एक भी चीटी नहीं है तीसरे मेथड में हम बनाएंगे और गैनिक एंट रिपेलेंट पावडर बराबर क्वांटिटी में आपको लेना है हल्दी पावडर लाल मिर्च पावडर सिनेमन याने दालचीनी पावडर और खाने का सोडा या वी डाल दीजिए क्योंकि अक्सर चीटियां गंटों के नीचे भी चुपकर रहती हैं और अपने अंडे हीुँई रखती हैं हर दस दिन में एक बार गमलो की मिट्टी की हलकी गुड़ाई करें, इससे चीटियां गमलो में घर नहीं बना पाएंगी और मिट्टी में एरियेशन अच्छा होने से प्लांट भी हेल्दी रहेंगे हर 15 दिन में एक बार 5 ml नीम उयल को एक लीटर पानी में मिला कर सभी पौधों पर रेगुलरली स्प्रे करते रहने से न सिर्फ चीटियां बलकि एफिड्स, मिली बग्स, स्पाइडर माल्ड्स और सफेद मक्खी जैसे किड़े भी आपके गार्डन से दूर रहते हैं तो मुझे उम्मीद है कि इन मेथेड्स को फौलो करके आप भी और्गैनिक तरीके से चीटियों से छुटकारा पा सकेंगे ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें मेरे इस चैनल को प्लीज सबस्क्राइब ज़रूर करें और नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन्स पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें थेंक्स वर वाचिंग एंड कीप ओन गार्डनिंग